राम राम जी असी स्वामी सत्यानल जी महाराय द्वारा रेचत्पव्त परकाश गरंत देविचों लगन पर संग जे उपर आप देविचार संगे कर रही हैं इस्तिव पिति स्वामी जी महराज ने उस बुली लगनवारे साथ कदी जो अवस्ता हंदी है उस्ता वर्नन कीता है कि उपनी तुन्दे वेचे ही मगनड़ी दा है उपनी आदत जड़ियों दी बनगी है ना समरंदे वेचे समायरेन दी उस्ते नन की हुंदा है कि पग पग पर डग मग तरे चले निराली चाल लगन लटक में बोलता बोले ता शुरता वे ओधे कदम तरे है ना वो डग मगां के चलते है यानि कि वो दे पैर जवेक्टे से अपा नशार कीते हुए नू देख दे आना वे ओधे पैर अधर उदर बंदे है तो देखता टेंदा जाजा चालता इसे तरह स्वामी जी महराज कहिंगे है कि जैसे साथ कदे अंदर उस परमातमा दे नाम दी लगन लग जन दी है उस परमातमा दे नाम दा उसनों जो स्वाद आजन दा ना उसनों जो मस्ती आजन दी है ना ओ फिर पैर पैर के जिड़ा ना ओधा चाल डग मग कर दी है और उस तरह ही वक्री एक चाल दा मार्क बन दा उन पता नहीं लग दा कि म कि मैं चर रहा है लकन ऑध मुझे अंही लगई हुंती है कि उ डोलदा बर और जाधों ऊह बोलदा भी है ना तो हो खिद्धा यह कौनदा है वह यह नहीं भी सुर्ताल देनाल लाड़ की कौना है, सुरां दे वीचे बोलदा है, सुर्ताल दे विचे बोलदा है इसलिक मैं आप जी से नाल एक गर संजी करता है, कि कई बरियां सी देखते हैं, कोई पज़न चल रहा हुंदा है, और उस दे विचे कुछ लोग उठके लो उन नक्चनलग पिंदे हैं जराता ओस दी सुरते तालते नाड आवदा कदम के हथ मलाकर जलदा है वह बार ही नाच कर रहे हैं लेकिन ऊद्ध है कोई ऐसा भी होंदा है फिर जी उस सुरतालते नाड मेरनी लगदा आवदा जोड़े हुया लेकिन उन मस्तों के नच रहे हूं पदा नहीं हूं दा अपने सुद्ध बद खोके हूं नच दा इत्ते एही गर स्वांदी महराज ने कही है भी ऐनी लगन दा उनु चसका लगन दा है कि ओ जदों को बोल दा ना दो ओ सुर्तान दी को जी सुद्ध नहीं हूं दियो हूं रखे लगन संभाव उन आप दी मस्ते नूं आप दी मालक ना जुड़न दे साथ नूं उस लगन नूं उस सांब केता रखता है पर उसे कम जड़े हैं नो कई वरी अजीव हो जन्दे हैं उस जीवदा एना हूंसला पास जन्दा है कर कोई मुश्कल तो मुश्कल कम भी हो पर उन यहों करन लग पेंदा यानि करके स्रेट जड़ा जन्दा है और उन यही हो जन्दी के मैं एक जो कोई कर रहे हैं एक विच्छ कोई मेरा नक्सान भी हो सागता या चंगा या जा माला जीए क्योंक उनुता है आप जे अंदर दी लगन दे नाड जोड़े होन करके इ इस दे विचे कोई नुक्सान भी हो सकता है इस तरह स्वामी की महराज इसका नुँ अग्रे स्पष्ट कर देया के राम लगन में मगन हो फिरेन पीछे पैर चाहे विरोधी हो सब करे वंधु भी वैर जेड़ी उनु प्रमात्मा श्री नाम दे राम दे लगन लगन लग द उस नाम दे उस दे अंदर मस्ती आधी वो देवर चाहे हो फिरेन आधा पैर पेछे पहुदा है ऐसे इस पार मात्मा दे लाम दे श्री नाम दे लिचे आइन दे लगन लेकं विचे अटन दी सोचे दा ही नीघ चाहे ओ दे जिले दोस्त त मित्त रावन दे उद्जे दाना लेकन ओस ने अपने त्यार्णूंग अपने मालक देना लगी होई पृत्ती नूं नहीं छटना हुंदा शीत पुषिन माने नहीं जानने खान ना पान खानी लाव निंदास्तूरी सहे मान अपमान अच्छली बेखवरी अटी हार्तपण जादी है ना उन छंड पता लगदा ना उन धर्मी आ पता लगदा अपनी मस्ती देवेत कई वारी उन वे नहीं पता लगदा वि मैं की ख़त दाथिये मां की खाना यानि के जेँ मैं कोज टायम हो गया अपनी मस्ती होने को इसधी करते हैं, और नाहीं कोई नुक्सांदि करते हैं पर नहीं परख नहीं किया है, जो के आशोबों करते हैं अपने किसे नहीं कोई नहीं होते हैं या अपमान करता उन्हें इसकार कोई फर्क ने करेंदा उन्हों सारा कोछीज रहना वो सदी जो उस परमातमा के नावजी लगर लगी होई है उस देन और उसमें जो है न वो शेहन शक्ती मिल जांडी है बस ओदें अंदर हुंदा की है केवल राम सूलगन में तत्व पर ही हो जाए, विरहत चकवी रात में जन्हों चकवे को जाए बस इच्छे ज़ी स्वम्गी महराज ने डुंगी गल काते समझाते ना विर्क बंते के अंदर ज़ी है न वो परारम नावदी जो है न वो इस्तरादी जमने काहिं आपक पेक्घान साथकु है निए जमने कि क्यास एक और इस ऊपने बीकान निille एक टुकमन वाक्त से चुपने कि और को बशित आपके में Ses दुमनेपनारी त把它 opened तो च्पूर नूं कि अधिया और उसते अंदर जो है उस नूं मेरती एक विछोड़े जी जो है ना वो जह आपां पायदे लेना भी लगन लगी है वि मेनू मेरा परीतम मेरना काईदा स्वामी जी महाराज ने साधक दी उसते नारतुना करके दसिया के उसे साधक दे अंदर राम नाम दे जडनी सुहानी लगना वो लगी हुंती है हर कम वस्ते वो क्याद्वर त्यार दब दे अंदर चक्वई पक्षी ठीना जड़ी है ना अंदर बिरहन बिरहाधी आप दे Ihnen आए वराधी अदासी ज़ी है धर काउड़ी है एह निष्न राके लाम धुन अपन आप भुनाए धन की धुन में चन यथा दे शुक दुख विसराए यानिके राम नाम ती जली तोना है उस्ते वेचे इस तरह उहू मगन होया हमदा है कि उसनों अपने आपदी सुद बद नहीं रहेंगी राम तोना नो इससे तरह अगे भी मैं गई वारी अपने आडियोत वेचे जिक्र कर चुक का हां कि उस परमातमा दा सिमरन करते हुए असी जदों अजबा जागतों अदेवत यानता साथे जली जाना वो चार्च पेरे एक गूंज सुनाई जिनती है वो राम नाम की तोना है वो देज्चे गूंज हुए जो साथा जाना वो अपने आपना पुझा ही बटा होंदा है व देजी हो दिझ और देज्ञाय किसे तरह के जमें एक कदड़ा हा ना पैसे दी इच्छा दे बैचे आम सधार में जीव जीव पैसे दी तोन दे बैचे आप दे सारे सुखा दुकान पोल्या बेटा होंदा ना ऐसे तरह जो राम प्रेमी असाध दे आ वो राम नाम दे तोन दे अपने आपनों प्लाई रक दा है लकन तथा तो चाहिए उम्रे सुभक्ति पाए पूर्ण सखी की ओर ज्यों सागर उम्रा उन जाए स्वामी की महराजी ने ये फिर इसका नों सुपस्ट किता है कि मानते पे ते जड़ी लकन है ना उन इस तरह नी होनी चाहिए है कि जबे पूर्ण वासी बाड़े जन जवार पाटा जेरा ना उहों सारे ना वद उपर नों होंदा यानि कि समंदर दा पानी भी जो है ना वी चंदरमान नों मिलन वारते एक जवार पाटे दी शपर लेके दे उपर नों उठया होंदा है इसे तरह स्वामी जी महराज में कहा है कि आप दे अंतर पगती भी एनी लेहर उठना चाहिए जिया एनी लगण कीवर होने चाहिए जिया के दे में समंदर भी जो है ना वो चंदरमान वनी उचारे मारता है रही मगन मन लगन में भूले सर्ग विकार प्रिया पती में जिमूरता विसरे अन्य विचार इस कर्म इते और एक मिसाल देके अक्जाम्पत देके स्वामी जी महराज लेकिया है के इससे तरह मन दे विचे मकरता दी लगन लगी होने चाहिए या इससे तरह मन मगर होना चाहिए के सारे ही जड़े आना वो हूँ आप दे दोश या विकार या विचारा नूँ हूँ पुल्ड के जिस्तरह एक ब्रया पत्री अपने पती दे विचे सारा कशे छट दे मगन हुई रहें दी आना अनिके स्वामी जी महराज ने एगर इते स्पश्ट कीती है बीज इस्त्रा एक इस्त्री अपने पती दे वियोग दे रेत हुई रहंदी याना मगन हुई रहंदी याना सारे विचारानों चाटा के तुसी भी साधकुन के है के साधक भी अपने मन देखे मगन रहे ऐनी डुंगी लगविदि नाल के सारी उहों विकारानों पुर्ण बच्ठा होगे इपर संग इसे तरह ही चलते रहेंगे दाता पलत परे राम राम राम